सुरेंद्र सिंह राजपूत जी, मैं तो अभी चार दिन पहले लौटा हूँ राजस्थान से। राजस्थान में हमारा कार्यक्रम था दिन भर का, वहां sachin pilot भी आए थे, मैंने उनका इंटरव्यू किया। sachin pilot ने साफ कहा कि अशोक गहलोत ने मेरे बारे में जो कुछ कहा था, ये कायर है, निकम्मा है और बहुत सी बातें, उन्होंने कहा इस ये तो मुंह से निकले हुए शब्द हैं, वापस जा नहीं सकते, लेकिन मेरी पार्टी ने मुझसे कहा है कि माफ कर दो, आगे बढ़ो। तो उनको उनके उनके मन में जो है वो तो वो स्पष्ट कर रहे हैं।
नहीं नहीं, तो अच्छा कहा ना उन्होंने, बिल्कुल कहा, हम तो सहमत है sachin pilot जी से, मन से नहीं जाते लेकिन उन्होंने माफ तो कर दिया ना। आप एक बात बताइए, लेकिन यहां पर तो भारतीय जनता पार्टी पे देखिए ना सौरभ भाई, ना तो बात करी, ना माफी मांगी, ना माफ किया, पार्टी से निकाल अलग से दिया। हमारे यहां तो दोनों एक होकर के चुनाव लड़ रहे हैं और इसीलिए हम एक सौ छप्पन सीट ला रहे हैं। सचिन पार्टी, sachin pilot हमारे युवा ऊर्जावान और बहुत भविष्य के अच्छे नेता हैं, लेकिन अर्जुन राम मेघवाल को तो इसी आरोप पर पार्टी से निकाल दिया ना इन्होंने। तो अर्जुन राम कह रहे कैलाश मेघवाल को, अर्जुन राम मेघवाल के ऊपर आरोप लगाया था, ऑफिशियल लगाया था, लेकिन आपने पूछा उनसे, बाबा बालकनाथ के ऊपर बावन करोड़ का आरोप लगा है, कोई जवाब है?
कैलाश मेघवाल को। हम्म।
नहीं है।
अच्छा, पूछते हैं एक मिनट, आप बार बार आपने बार बार बाबा बालकनाथ की भी बात की है, या आज ही कांग्रेस पार्टी ने आरोप लगाया, मैंने उसकी डिटेल नहीं देखी है, लेकिन राजपूत जी बात कह रहे हैं कि पार्टी ने उस बात को, उस आरोप को लगाया है, प्रेम शुक्ला जी।
वसुंधरा राजे जी की किस तरीके से बेइज्जती कर रहे हैं आपके सामने है।
और दूसरा ये बार बार कह रहे हैं कि हमारा घर तो देखिए जैसा भी हमने संवार लिया, हमारे घर के अंदर ठीक है, को, कोई मतभेद था आपस में, लेकिन बात हो गई, सुलह सफाई हो गई।
ये संभला हुआ घर है,
आपने क्या किया वसुंधरा जी का,
ये संभला हुआ घर है, ये संभला हुआ घर है कि आप जो है sachin pilot को निकम्मा कहें, नकारा कहें, बेचारे को मंत्री पद से हटा दें और उसको कह रहे हैं संभला हुआ घर है।
कह रहे हैं वो।
अभी भी sachin pilot ने अशोक गहलोत भावी मुख्यमंत्री होंगे स्वीकारा क्या? आपने उनसे निश्चित तौर पर प्रश्न पूछा होगा कि राजस्थान में अगर कांग्रेस जीतती है तो मुख्यमंत्री कौन होगा?
जी हाँ, पूछा।
अशोक गहलोत को मुख्यमंत्री पद के प्रत्याशी के रूप में क्या श्रीमान sachin pilot स्वीकार पाए हैं क्या?
नहीं, बिल्कुल नहीं। उन्होंने कहा ये विधायक तय करेंगे, जब हम जीतेंगे हमारी पार्टी का नेतृत्व तय करेगा।
वसुंधरा राजे तो चुनाव लड़ रही हैं भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी के तौर पर। हाँ, मतलब उन्होंने उन्होंने अशोक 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 गहलोत के संदर्भ में उन्होंने ये माना क्या कि मैं उनका नेतृत्व स्वीकार रहा हूं? जो मुझे निकम्मा नकारा कह रहे थे उन अशोक गहलोत को मैंने क्षमा कर दिया है, अब मैं उनके नेतृत्व को स्वीकार करके उनके मुख्यमंत्रित्व में काम करूंगा, ऐसा स्वीकारा क्या? राजेंद्र गुढ़ा अशोक गहलोत की सरकार में माननीय मंत्री थे, उन्होंने लाल डायरी दिखाई, राजेंद्र गुढ़ा को निकाल दिया गया मंत्रिमंडल से। और श्रीमान शांति धारीवाल ने इतनी बेशर्म बात भारत के विधायिका के इतिहास में किसी ने नहीं की होगी। उन्होंने कहा कि राजस्थान मर्दों का प्रदेश है, इसलिए यहां बलात्कार ज्यादा होते हैं। उनको और उन्होंने तो कहा कहा इनके कांग्रेस के विधायक उससे बड़े बेशर्म, अशोक गहलोत समेत पूरी कांग्रेस के विधायक दल ने जिस तरह से तालियां पीटी और हंसी प्रहसन किया सारी महिलाओं का, उससे बड़ी बेशर्मी क्या हो सकती थी। लेकिन लड़की हूं, लड़ सकती हूं, चूंकि वो राजस्थान में कांग्रेस की सरकार है, इसलिए वहां अपना मौन साध लूंगी, रणथंभौर जाऊंगी, बलात्कार पीड़िता की खबर भी नहीं लूंगी। इस तरह का पाखंड जो है ये कांग्रेस में ही संभव है, बाकी किसी स्थान पर किसी दल में ये संभव नहीं है।
ठीक, आपके घर में कोई झगड़ा नहीं है, लेकिन मैं इनसे पूछता हूं, लेकिन बीजेपी भाजपा में कोई झगड़ा नहीं है।
अब जहां तक बात हुई एक सौ छप्पन, भाई भारतीय जनता पार्टी जो है बिल्कुल नहीं झगड़ा है, बिल्कुल झगड़ा नहीं है। मनभेद होता है, मतलब हमारे यहाँ मतभेद होते हैं, एक दूसरे के सामने विचार रखते हैं और जो निर्णय लिया जाता है उसको सब स्वीकारते हैं। ये होता हमारे यहाँ। तो sachin pilot जो है विधायकों समेत नाराज होकर राजस्थान छोड़कर चले गए थे, ये सत्य है कि नहीं है?
हम्म, नहीं गए थे।
भारतीय जनता पार्टी में कोई विधायकों को लेकर किसी और प्रदेश चला गया था क्या? sachin pilot अपने समर्थक विधायकों के साथ अशोक गहलोत की सरकार को चुनौती देते हुए बगल के प्रदेश में चले गए थे कि नहीं चले गए थे? ये घटना मैं कपोल कल्पित बता रहा हूं कि सत्य बता रहा हूं, आप इस घटना की पुष्टि कर सकते हैं। लेकिन शेष जो आरोप कांग्रेस की तरफ से उछल रहे हैं उसमें आप मुझे बताइए ना क्या है। और जहां तक बात है, जब हम कहते हैं कि सीटें हम पाएंगे तो भारतीय जनता पार्टी को 2013 में एक सौ चौसठ सीटें राजस्थान की जनता ने दी थी। इसलिए अगर हम कहें कि हमको 160 से अधिक सीटें मिलेंगी तो हमारे पास एक आधार है।
ठीक,
कांग्रेस बताइए, अट्ठानवे सीटें 2008 में पाई थी कांग्रेस, और कितनी सीटें मिली थी पिछले चुनाव में? याद ही है आपको कि 200 में से कितनी सीटें उनके खाते में लगी थी।
इक्कीस, ठीक, इक्कीस इक्कीस मिली थी। चलिए ठीक है, आप दोनों ने अपने अपने जीत के दावे का आधार बताया।
तो एक सौ छप्पन का आंकड़ा कहां से ले आ रहे हैं अशोक गहलोत?
आपने बताया क्यों हम कह रहे हैं हम डेढ़ सौ सीटें जो है, ठीक है, आप दोनों को लगता है भाई डेढ़ सौ पार हमारा हमारा आंकड़ा इस वक्त राजस्थान में जाने जा रहा है।
हम तो अपना आंकड़ा बता रहे हैं कि 2013 में हमारे अपने दावों का आधार है।